हौसला बारूद रखते हैं, वतन के कदमों में जान मौजूद रखते हैं, हस्ती तक मिटा दे दुश्मन की, हम फौजी हैं, फौलादी जिगर रखते हैं। तो जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। आज का जो सेशन होने वाला है आप सभी लोगों के लिए बहुत ही खास। देखिए तीन बज चुका है, हमारी लाइव क्लास स्टार्ट हो चुकी है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग CRPF Paramedical staff exam 2020 की परीक्षा के लिए रीजनिंग के पिछले 10 सालों के प्रश्न इस वीडियो में डिस्कस करेंगे शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा आप लोग। यदि वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहले विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही में आपके बेल आइकन होगा उसको भी दबा लें। इससे आने वाली नए वीडियो नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। मैंने आपको पिछली बार बताया था कि पहली जो क्लास आपकी होती है 12 बजे, दूसरी क्लास 3 बजे और तीसरी क्लास जो आपकी होती है रात के 8 बजे। तीनों ही क्लास को आपको ज्वाइन करना है हर हाल में, इन तीनों क्लास को आपको छोड़ना नहीं है। पहली क्लास 12 बजे होती है, दूसरी क्लास 3 बजे होती है और लास्ट जो आपकी क्लास होती है रात के 8 बजे। तीनों ही क्लास आप सभी लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, तो तीनों ही क्लास को आपको ज्वाइन करना है, मिस नहीं करना है भूल से भी, यदि आप CRPF Paramedical staff exam 2020 की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं। तो 3 बज चुका है, कौन कौन छात्र ऑनलाइन है तो कृपया करके मैसेज कर दीजिए आप लोग।
और दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। गाइस एमपी पुलिस कांस्टेबल का एग्ज़ाम आपका छः तारीख को लगा हुआ है, उसी को मद्देनजर रखते हुए रीजनिंग का प्रैक्टिस सेट नंबर आपको वन प्रोवाइड करवाऊंगा, जिसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, तो आप पूरे के पूरे क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा और सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस पहला क्वेश्चन है, देखिए ये निर्देश में क्या है, प्रश्न संख्या एक से तीन, दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द, अक्षर, संख्या, आकृति को चुनिए। तो इस टाइप के जो भी क्वेश्चन होते हैं गाइस, एक से तीन क्वेश्चन है ये आपके। सबसे पहले आपको एक चीज पॉइंट बताता हूँ। देखिए जैसे कि पहले का दूसरे से संबंध होता है और वही संबंध हमें तीसरे का चौथे से निकालना होता है, जिसमें क्वेश्चन मार्क दिया होता है। ओके, तो देखिए पहला क्वेश्चन आपका है, डॉक्टर का संबंध है आपका स्टेथोस्कोप, तो मूर्ति का कार सॉरी मूर्तिकार का संबंध किससे होगा? देखिए गाइस, जिस प्रकार डॉक्टर का जो औजार होता है वो क्या होता है, स्टेथोस्कोप, तो उसी प्रकार मूर्तिकार का औजार क्या होता है, तो ये हो जाएगा छेनी, ऑप्शन सी छेनी। तो इसी की सहायता से वो मूर्तियां बनाता है। अगला है, पढ़ना का संबंध है ज्ञान से, मतलब जिस प्रकार पढ़ने से ज्ञान बढ़ता है उसी प्रकार कार्य करने से क्या बढ़ता है, अनुभव बढ़ता है, एक्सपीरियंस बढ़ता है। तो गाइज ये हो जाएगा option C is right answer. अगला आपका देख लेते हैं गाइस। देखिए गाइस आपको सबसे पहले आपको बनाना है राइट से।
ये वाला। उसकी प्रकार, उसी प्रकार रॉन्ग से हमें कौन सा बनाना है, चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो सबसे पहले राइट वाला देख लेंगे, राइट वाला कैसे बनेगा। तो गाइस देखिए राइट से हमें क्या बनाना है, ये वाला। उसके बाद रॉन्ग से क्या बनेगा, चार ऑप्शन है। तो कर लेते हैं, कलर को चेंज करते हैं, उसके बाद करते हैं। देखिए डब्लू का अल्फ़ाबेट को कोड क्या होता है आपका ट्वेंटी थ्री, are का क्या होता है अठारह, आई का क्या होता है नाइन, टी का होता है ट्वेंटी और ई का आपका क्या होता है फाइव। इसी प्रकार जे का क्या होता है टेन, ई का कितना होता है फाइव और वी का होता है ट्वेंटी टू और जी का कितना होता है सेवन, are का होता है अठारह। स्टार्टिंग के दो पता कर लें और बाकी के आपके पता चल जाएंगे। देखिए तेईस से दस बनने में कितना घटा, माइनस का तेरह। इसी प्रकार अठारह से पाँच बनने में कितना घटा, मतलब आपको देखिए गाइस are का जो अल्फ़ाबेट कोड होता है वो होता है आपका अठारह, ई का होता है फाइव, अठारह से पाँच बनने में कितना घटा, माइनस का तेरह। अब गाइस देखिए आई, आई का अल्फ़ाबेट कोड होता है नौ, इससे हमें बनाना है वाइस मतलब वी। तो गाइस देखिए मैंने आपको बताया था क्योंकि दो में माइनस तेरह माइनस तेरह घटा तो आगे भी माइनस तेरह ही घटेगा, तो नौ तो इससे कम हो जाएगा। अगर तेरह घटाना है तो बैकवर्ड जाना पड़ेगा, तो नौ इससे कम हो गया और बाकी के छब्बीस से कितना कम होगा चार, तो छब्बीस से चार घटाएंगे तो आपका क्या आएगा ट्वेंटी टू, जो कि आपका वी मिल गया। ओके, तो इसमें भी आपका माइनस तेरह घटेगा। इसी प्रकार टी से हमें जी बनाना है, टी का होता है ट्वेंटी, जी का होता है सेवन, तो कितना घटा माइनस का तेरह। और ई से हमें आर बनाना है, ई का होता है फाइव, are का होता है एटीन, तो गाइस पाँच तो इससे कम होगा, तेरह में से पाँच गए तो कितना बचा आठ। अब आठ किससे कम होगा छब्बीस से, तो कम करेंगे तो कितना होगा आठ और एक, मतलब अठारह, अठारह किसका होता है आर का, बन गया, इसमें भी माइनस तेरह घटा। तो इसी प्रकार हम लोग इसमें ये अल्फ़ाबेट हैं, इसमें भी माइनस तेरह माइनस तेरह घटाते जाएंगे तो जो आपका आंसर मिलेगा गाइस वो बता देता हूँ आपका ऑप्शन है J E P A T. देखिए कैसे, डब्लू का कितना होता है ट्वेंटी थ्री, जे का होता है टेन, तो कितना घटा माइनस का तेरह। इसी प्रकार आर है, आर का होता है अठारह, ई का होता है फाइव, तो कितना घटा माइनस का तेरह घटा, तो इसमें भी माइनस तेरह माइनस तेरह घटेगा तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है चार और पाँच, उससे पहले निर्देश पढ़ लेते हैं। देखिए प्रश्न संख्या चार से पाँच, निम्न प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प नीचे दिए गए शब्दों का सार्थक क्रम दर्शाता है? तो गाइस चौथा है, इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी।
देखिए सबसे पहले इसमें चौथा आ रहा है, मतलब सबसे पहले आप अंदाज़ा लगा लीजिए, सबसे पहले बीज आता है, उसके बाद दूसरा बीज को गाड़ोगे तो उसमें जड़ निकलेगी, फिर तीसरा, तीसरा मतलब फिर उसमें तना आएगा, फिर पांचवा मतलब फिर तना जब आएगा तो उसमें फूल आएंगे, और लास्ट में क्या होगी, पूरी फसल तैयार हो जाएगी। ओके, तो ये हो जाएगा। अगला है पांचवा, इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी। पहले पांचवा आएगा मतलब घास उगेगी, फिर तीसरा, फिर उस पर टिड्डे बैठेंगे, फिर एक मेढक को मतलब मेढक है टिड्डे को खा जाएगा, फिर चौथा आएगा मतलब उस मेढक को सांप खा जाएगा, फिर दूसरा मतलब सांप को कौन खा जाएगा, गरुड़, मतलब बाज भी कह सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन आपका कहता है निम्नलिखित में से कौन सा चित्र अंग्रेजी अध्यापकों, लोकप्रिय अंग्रेजी अध्यापकों, अप्रिय अध्यापकों के बीच संबंध निरूपित करता है। तो सबसे पहले देखिए चित्र अंग्रेजी अध्यापकों, पहले मतलब आपका ये हो जाएगा अंग्रेजी अध्यापक, उसके बाद जो लोकप्रिय अंग्रेजी अध्यापक होंगे वो इसके अंदर ही आएंगे। ओके, क्योंकि अंग्रेजी अध्यापक के अंदर ही लोकप्रिय अंग्रेजी अध्यापक आएंगे। और अप्रिय अध्यापकों के बीच मतलब कुछ जो अध्यापक होंगे वो अंग्रेजी अध्यापक में से भी होंगे जो कि आपके अप्रिय भी होंगे, मतलब आपको पसंद नहीं होंगे। तो इस प्रकार से आपका चित्र बनेगा, फिगर बनेगा, मतलब इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। देखिए आपका अगला क्वेश्चन बनता है, आपको यहाँ पे मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है। तो गाइस सबसे पहले एक एक कॉलम को लेके चलेंगे, फिर दूसरे, फिर तीसरे को। पहले कॉलम को देखते हैं, देखिए तीन चार और चार का मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आएगा, फोर्टी एट। इसी प्रकार दूसरे कॉलम में देखते हैं, चार पाँच और तीन का मल्टीप्लाई करेंगे, चार पंजे बीस, बीस तिया साठ, देखिए साठ मिल गया। इसी प्रकार तीसरे कॉलम में यही करेंगे, पाँच का तीन में मल्टीप्लाई और क्वेश्चन मार्क की जगह एक्स मान लेंगे और किसके बराबर हो जाएगा एक सौ पाँच के। तो पंद्रह एक्स इक्वल टू एक सौ पाँच, ये काट देंगे तो पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, तो option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका, यहाँ पे मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है। देखिए पाँच से सात बनने में कितना ऐड हुआ, प्लस का दो, फिर सात से ग्यारह बनने में कितना ऐड हुआ, प्लस का चार। तो इन दोनों के बीच कितना का अंतर है, दो का, तो आगे भी तो दो का अंतर होगा, तो यहाँ पे प्लस छः हो जाएगा। तो ग्यारह में छः ऐड करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, सत्रह। तो option D is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। आपको एक क्वेश्चन देता हूँ, नीचे दिए गए चित्र में कितने आयत हैं, तो इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है या आप स्क्रीनशॉट लेके इसका आंसर बताइए। चलिए अगला देखते हैं। तो गाइस देखिए अगला क्वेश्चन कहता है किस उत्तर आकृति में प्रश्न आकृति निहित है। मतलब ये वाला जो चित्र है इन चार ऑप्शन में से अगर आप किस में निहित है, मतलब किस में है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका।
ऑप्शन डी। कैसे होगा मैं बता देता हूँ। देखिए आपको ये उत्तर आकृति जो है, प्रश्न आकृति, ये देखिए ऐसे ऐसे, ये ऐसे ऐसे और ऐसे ऐसे, देखिए मिल गया पूरा। तो ये वाला आपका option D is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। मैंने गिने चुने क्वेश्चन लिए जो कि जिस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। तो ये क्वेश्चन 45 कहता है, ये क्वेश्चन जो आपका है श्लोक का है, मतलब न्याय निगमन या कह सकते हैं स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन या कथन या निष्कर्ष वाले। तो कथन देखिए क्या है, सभी पेपर लड़कियां हैं, तो आल पेपर आल लड़कियां मतलब एल मान लेंगे। और सभी धातुएं क्या हैं, सॉरी कुछ लड़कियां धातुएं हैं, तो कुछ लड़कियों का हिस्सा क्या जाएगा, धातुएं, मतलब धा को हम लोग धा ही लिख देंगे, धातुएं। आगे कहता है सभी धातुएं ग्लास हैं, तो आल ग्लास आर धातु, या कह सकते हैं आल धातु आर ग्लास जी। तो गाइस देखिए आगे निष्कर्ष कहता है कुछ ग्लास लड़कियां हैं। तो गाइस देखिए लड़कियों का कुछ हिस्सा ये पोर्शन है ग्लास में जा रहा है, तो पहला सही हो जाएगा। फिर कहता है कुछ ग्लास धातुएं हैं, कुछ ग्लास, तो गाइस ग्लास का कुछ हिस्सा ये वाला है, यहाँ पे आपका कहाँ जा रहा है, धातुओं में जा रहा है कि नहीं, नहीं। देखिए गाइस सभी धातुएं तो आपकी क्या हैं, ग्लास हैं, तो कुछ की यहाँ बात हो रही है कि कुछ ग्लास धातुएं हैं, तो गाइस देखिए आपकी धातुएं हो सकती हैं, तो आपका दूसरा भी सही हो जाएगा, मतलब पहला और दूसरा दोनों, दोनों कथन सही हैं। अगला क्या कहता है, कहता है गाइस कुछ पत्थर चट्टाने हैं, तो कलर चेंज करते हैं, तो पत्थर ये हो जाएगा पी, मतलब इसका कुछ हिस्सा, हिस्सा क्या जाए, कहाँ जाएगा, चट्टानों में, चट्टानों को सी मान लेंगे। कुछ चट्टानें हीरे हैं, तो चट्टानों का कुछ हिस्सा कहाँ जाएगा, एच में हीरे। आगे कहता है कुछ हीरे रत्न हैं, तो हीरो का कुछ हिस्सा आर में चला जाएगा, रत्न में। आगे कहता है कुछ रत्न पत्थर हैं, तो गाइस देखिए पत्थर और रत्न में कोई भी संबंध नहीं है, तो ये गलत हो जाएगा। सभी हीरे पत्थर हैं, तो सभी हीरे पत्थर हैं, इसमें भी कोई संबंध नहीं है, तो ये भी गलत, तो दोनों कथन आपके गलत हो जाएंगे। अगला देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है आज का। क्वेश्चन क्या कहता है, सभी दिन रातें हैं, तो सभी दिन डे क्या है, नाइट, और सभी शामें क्या है, रातें, तो सभी शामें क्या हो जाएंगी, रातें। तो यहाँ पे शाम देखिए दोबारा बनाते हैं, सभी दिन क्या है, रातें, तो दिन को हम लोग डी मान लेंगे, सभी दिन क्या है, रातें, आर, और सभी शामें क्या है, रातें, तो शाम का सारा शाम जो कहाँ जाएगा, यहाँ पे रातों के अंदर, और सभी रातें क्या है, सुबह, तो सभी साथें क्या हो जाएंगे, सुबह।
सुबह। आगे कहता है कि सभी दिन सुबह हैं, तो सारे दिन क्या हैं? सुबह। सही हो जाएगा गाइस, क्योंकि सबसे बड़ा जो हिस्सा है वो सुबह का है और सुबह के अंदर ही दिन आ रहा है, तो पहला सही। आगे कहते हैं कुछ सुबह शामें हैं, तो शाम देखिए किस में आ रहा है, पूरा का पूरा आर में आ रहा है, मतलब शाम में, रातों में आ रहा है, तो ये भी आपका सही हो जाएगा क्योंकि सबसे बड़ा हिस्सा आपका शाम का ही है, तो दोनों निष्कर्ष सही हो जाएंगे। I hope आपको समझ में आया होगा। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।